के देना उनको कि मैं आ रहा हूँ अपनी KGF लेने मेरे दुश्मन ही जह सके ऐसी तरवार नहीं तो दोस्तों इस वक्त KGF चेप्टर 2 बॉक्स ओफिस पर कई सारे रिकोर्ड तोड़ती जा रही है लेकिन जब हम KGF चेप्टर 2 देखने गए थे तो उस फिल्म को देखने के बाद हमें एक बड़ा सर्प्राइस क्या मिला KGF चेप्टर 2 के बाद आप KGF चेप्टर 3 भी आएगी तो आप जब से लोगों को यह पता चला है कि KGF 3 भी आने वाली है तब से आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंड्स आ रहे हैं कि आखिर KGF चेप्टर 3 किस दिन रिलिज होगी तो दोस्तों यहाँ पर फिल्म के मेकर्स के तरफ से तो ओफिसल अनूस्मेंट अभी तक कुछ नई हुई है लेकिन मेरी तरफ से मैं आपको बताने की कोसिस करूँगा कि आखिर KGF चेप्टर 3 कब तक रिलिज हो पाएगी तो दोस्तों जैसे कि आप सब जानते है कि KGF सिरीज को डाइरेक्ट किया है प्रसान निल ने अब प्रसान निल ने इस वक्त अपनी दो अपकमिंग फिल्मों का ओफिसल अनूस्मेंट कर रखा है जिया दोस्तों KGF के बाद प्रसान निल के अगले फिल्म होगी सलार जो कि प्रभास के साथ वो बना रहे है तो दोस्तों सलार फिल्म के सूटिंग अभी तक लगभग साहट परसेंट बाकी है जो कि 2022 खत्म होने तक होती रहेगी और 2023 में जाकर सलार को रिलिज किया जाएगा अब सलार फिल्म जैसे ही खत्म होगी उसके बाद प्रसान निल अपने अगले फिल्म की सूटिंग करेंगे जो की है NTR के साथ में जिया दोस्तों NTR 31 जिस फिल्म को प्रसान निल डाइरेक्ट करेंगे इस फिल्म की सुटिंग 2023 से सुरू होगी और फिल्म 2024 में खत्म हो जाएगी तो दोस्तों यहाँ पर 2024 में KGF चेप्टर 3 की सुटिंग प्रसान निल अगर चालू करते हैं तो फिल्म को बनने में मिनिमम एक साल का समय लगेगा यानि कि दोस्तों कम से कम यहाँ पर KGF चेप्टर 3 को रिलिज होने में 2025 आ जाएगा लेकिन इतना तो कनफर्म है कि KGF चेप्टर 3 जब भी सिनमा घरों में रिलिज होगी KGF चेप्टर 2 की तरह KGF 3 भी बोक्स ओफिस के सभी रिकोर्ड तोड़ देगी बागे दोस्तों आपको क्या लगता है कि KGF चेप्टर 3 बोक्स ओफिस पर कितने करोड के कमई करेगी कमेंट करके जरूर बताए और आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कोल ना भूले